Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 10th standard के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी ज्योमेट्री सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सिक्स ट्रिगोनोमेट्री। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर फोर आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। एंड साथ ही मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो हमारा लेक्चर नंबर फोर है, इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, यानी फाइनली आज हमारा ये जो चैप्टर है ट्रिग्नोमेट्री, इसको हम कर देंगे टोटली कंप्लीट। तो बेसिकली प्रीवियस जो लेक्चर था लेक्चर नंबर थ्री, इसमें हमने जो प्रैक्टिस सेट था इसका that is six point one, उसको हमने टोटली कंप्लीट किया था। एंड आपको पता है that is one of the most important practice set in the entire geometry of the tenth standard, क्योंकि उसके ऊपर क्वेश्चंस बहुत पूछते हैं। या तो आपको प्रूफ that पूछता है, प्रूफ करके दिखाओ left hand side is equal to right hand side, या फिर कुछ ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मुलेस के बेस पे कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं। तो हर टाइप के क्वेश्चंस हमने कराया था दोस्तों। अगर आपने हमारा प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो जाके जरूर देख लेना, खास करके इस चैप्टर के अंदर इतने इंपॉर्टेंट लेक्चर्स बहुत ज्यादा मेहनत किया है बनाने में दोस्तों, तो प्लीज जाके देख लोगे, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप लोग का जितने भी कॉन्सेप्चुअल नॉलेज रहेंगे वो क्लियर हो जाएंगे। आज हमारा लेक्चर नंबर फोर है और इसमें हम बात करने वाले हमारा इस चैप्टर का दूसरा प्रैक्टिस सेट, जिसका नाम है प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट टू। तो इस प्रैक्टिस सेट में पहली बार है क्या, ठीक है ना। सबसे पहले मैं हेडिंग डाल दूंगा, फिर आपको मैं बताऊंगा कि, अ, बेसिकली कौन से टाइप का क्या है इसके अंदर क्वेश्चन, ठीक है। हेडिंग डाल देते हैं हम लोग, जिसका नाम है दोस्तों practice set number, okay, practice set number six point two, यानी कि दूसरा प्रैक्टिस सेट है और आखिरी प्रैक्टिस सेट है इस चैप्टर का। और अगर बात करें बेसिकली कि ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें जितने क्वेश्चंस है वो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस है, यानी कि आपको स्टेटमेंट दिया जाएगा। जैसे कि इसके पहले जो सिक्स पॉइंट वन प्रैक्टिस सेट था उसमें आपने कैसे क्वेश्चंस देखे थे, tan sixty is equal to something upon something दे दिया, या फिर कुछ ऐसे नंबर्स के क्वेश्चंस थे, प्रूफ that के क्वेश्चंस थे। लेकिन यहाँ पे आपको पूरा स्टेटमेंट, वर्ड प्रॉब्लम, जैसे कि आपने इसके पहले के कभी नाइन्थ में या फिर आपने देखा होगा जैसे स्टेटमेंट दिया रहता है, वर्ड प्रॉब्लम्स इक्वेशंस के फॉर्म में दिया रहता है, उसी प्रकार यहाँ पे क्वेश्चन है, उसको पहले आपको समझना पड़ेगा, डिकोड करना पड़ेगा, उसको फिर एनालाइज करके फिर आपको सॉल्व करना पड़ेगा by using the trigonometric formulas and जो आपने पढ़ाई किया है उसके बेस पे। तो आपका ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये वीडियो को भी लास्ट तक एंड तक जरूर से देखना, बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं दोस्तों। तो सबसे पहला क्वेश्चन सिक्स पॉइंट टू का देखो, सबसे पहले टोटल छह क्वेश्चन है, आज मैं आपको चार क्वेश्चन कराऊंगा, ठीक है। बाकी के दो एग्जाम्पल जो है आपके लिए होमवर्क के तौर पर छोड़ने वाला हूं, ठीक है। सबसे पहला एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं जो कि है, क्वेश्चन ऐसा बोला है, a person is standing at a distance of eighty metre from a church, ठीक है ना। मतलब क्या बोल रहा है यहाँ पे कि एक पर्सन है, ठीक है, यहाँ पे समझ लो एक पर्सन यहाँ पे खड़ा है, ठीक है ना, एक पर्सन खड़ा है यहाँ पे, क्या बोला है, standing at a distance of eighty metre from a church. समझ लो ये चर्च है, ठीक है, अब ये इतना बड़ा एक चर्च है, समझ लो ये चर्च है, ठीक है, और एक पर्सन है जो कि यहाँ पे खड़ा है जिससे अस्सी मीटर दूर, यानी कि चर्च से कितना मीटर दूर खड़ा है वो, अस्सी मीटर, अस्सी मीटर दूर खड़ा है, यानी कि ये पूरा चर्च का बिल्डिंग होगा, ये एक इंसान है यहां पे खड़ा है उससे अस्सी मीटर दूर। तो हमें क्वेश्चन पूछा है कि जब वो चर्च के टॉप पे देख रहा है, यानी कि वो इंसान जब चर्च, ये टॉप होगा चर्च का, ये इतना बड़ा चर्च है समझ लो यहां से यहां तक का, ठीक है, तो ये इंसान जब चर्च के टॉप पे देख रहा होगा तो वो एक एंगल बना रहा है देखते वक्त, तो वो एंगल जो होगा दोस्तों वो यहाँ पे दिया हुआ है 45 डिग्री का। कितना डिग्री का एंगल? 45 डिग्री का एंगल बना रहा है। यानी कि समझ लो मैं एक इंसान हूं, 80 मीटर की दूरी पे खड़ा हूं मैं एक चर्च से और मैं चर्च के टॉप को देख रहा हूं, तो सेम उसी प्रकार बन गया। तो आपको नाम अगर देना तो आप नाम जो भी चाहे दे सकते हो, जैसे, जैसे कि इसका नाम मैं ए रख दिया, इसका नाम बी रख दिया, इसका नाम सी रख दिया, आपकी मर्जी, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। आपको पता है कि ये जो चर्च होगा वो बिल्डिंग स्ट्रेट होगा तो ये नाइंटी डिग्री बन जाएगा, ये तो आपको पता ही है दोस्तों, बहुत सिंपल सी बात है। और हमें क्वेश्चन क्या पूछा है, find the height of the church, यानी कि ये जो चर्च है इसका हाइट कितना होगा। तो मैंने कितना माना हुआ है यहाँ पे, ए बी माना हुआ है। तो हमें इन शॉर्ट क्या निकालना है, ए बी का हाइट निकालना है। तो A B is equal to question mark, मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया, ए बी जो होगा क्वेश्चन मार्क होगा, तो इसका वैल्यू हम लोग निकालेंगे। तो अगर आप ध्यान से देखोगे कि कैसे आप निकालो, तो सबसे पहले एक चीज ऑटोमेटिकली आपको नजर आ जाएगा कि यहां पे क्या-क्या चीज दिया हुआ है। एक चीज हमें दिया हुआ है कि ये बीसी जो है 80 मीटर है, डायग्राम से पता चल गया। और यहां पे जो एंगल ए सी बी जो है वो क्या है, देखो लिख दो यहां पे, एंगल ए सी बी जो है वो 45 डिग्री दिया हुआ है। और दूसरा चीज दिया है कि बीसी का जो लेंथ है वो 80 मीटर आपको दिया हुआ है। अब ये, ये जो एबीसी दिख रहा है वो क्या ट्रायंगल है, तो आप बोलोगे इन ट्रायंगल ए बी सी, ये ट्रायंगल एबीसी जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल है। इसके हिसाब से आप क्या बोल सकते हैं, अगर मैं ये कंसीडर करूं 45, तो मैं लेता हूं मेरा एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन जिसका नाम है tan। तो tan 45 का वैल्यू क्या होता है, आपको मैंने बताया था दोस्तों, आपको याद होगा अगर आपको ध्यान से, कि मैंने आपको एक चीज बताया था कि साइन, कॉस और tan का एक फॉर्मूला होता है। साइन का क्या होता है, ओ, यानी अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस। फिर साइन हो गया, उसके बाद कॉस का क्या होता है, आह, यानी कि ए अपॉन एच, यानी एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। वैसे tan का मैंने बताया था ओ ए, ये शॉर्टकट ट्रिक्स मैंने पहले लेक्चर से ही बताया आपको, ठीक है। तो tan का क्या होता है, ओ ए, ओ ए मतलब अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो यहां पे tan 45 is equal to क्या हो जाएगा, अपोजिट। तो इस चीज का अपोजिट क्या है, ए बी। तो ए बी अपॉन क्या हो जाएगा, ए, यानी एडजेसेंट क्या है, बी सी। तो ए बी अपॉन बी सी हो जाएगा, करेक्ट है। तो tan 45 is equal to A B upon B C. अब tan 45 का वैल्यू क्या होता है, सोचो, मैंने बताया था आपको याद रखने के लिए। तो tan 45 का जो वैल्यू होता है यहां पे लिखता हूं, tan 45 is equal to one, ठीक है। तो 1 tan 45 की जगह पे आ गया, इक्वल टू आ गया। ए बी का वैल्यू पता है कि नहीं, यही तो निकालना है हमें। तो ए बी का वैल्यू ए बी रखेंगे और अपॉन बी सी का वैल्यू हमें पता है जो कि है 80 मीटर, तो डाल दिया 80 मीटर। तो देयरफॉर आपका ए बी का आंसर मिल जाएगा A B is equal to eighty multiply by one, therefore A B is equal to 80 metre. मतलब आपका जो ए बी का डिस्टेंस है, इन शॉर्ट अगर बोलूं तो the height of the church that is A B जो हमें निकालना था वो हमने निकाल लिया, 80 मीटर आ गया। कितना सिंपल है, देखो आप खुद बोलोगे कि yes sir it is very simple. देखो कंफ्यूज करने के लिए आपको स्टेटमेंट इतना लंबा चौड़ा दे दिया, क्वेश्चन जो था वो बहुत बड़ा था, लेकिन नॉर्मली जब आपने सॉल्व करना शुरू किया तो ये आपको कितना ईजी लग रहा है, ये आपको नजर भी आ रहा होगा, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूं कि ये क्वेश्चन आपको बहुत ही ईजिली समझ में आ रहा होगा, बहुत ईजी है दोस्तों, ठीक है। और इससे ईजी क्वेश्चन कुछ हो ही नहीं सकता। और बेसिकली ऐसे टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछते भी है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो बहुत ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने मिलेंगे, ठीक है। तो इसको मैं क्या करता हूँ, अभी रफ कर लेता हूँ, फिर चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ओके, बहुत ही मजेदार है, आप ध्यान देखो, ठीक है। बहुत, अ, मेहनत कर रहे हैं हम लोग आपके लिए, और आपका सिलेबस भी ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, यानी कि प्रैक्ट-, अ, आपका चैप्टर नंबर सिक्स भी आज खत्म हो जाएगा, तो बचा है एक ही चैप्टर, उसको भी हम लोग जल्द से जल्द खत्म कर देंगे और आपका फिर पूरा जो टेंथ का सिलेबस है वो हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि पार्ट वन तो पहले ही हमने कंप्लीट कर लिया है। बस आपको क्या करना रहेगा, प्रैक्टिस, जितना हो सके उतना वीडियोस देखो और प्रैक्टिस करो, सो that आप अपने एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में खासकर बहुत ही अच्छे मार्क्स लेके आना। क्योंकि दोस्तों अगर आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स लेके आओगे ना, सबसे ज्यादा खुशी जो है वो मेरे को होगी, क्योंकि दोस्तों लॉकडाउन जब से हुआ है तब से आपके लिए एक, एक डेढ़ साल से हम मेहनत कर रहे हैं कंटिन्यूअसली, सो that आपके हम अच्छे मार्क्स लेके आने में आपकी मदद कर सके, ठीक है। चलते क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ओके, क्वेश्चन नंबर टू आप नजर डालोगे, ठीक है, टेक्स्ट बुक आपके सामने हाथ में रखना आप लोग। क्वेश्चन नंबर टू में बोला है from the top of a light house, यहां पे बोला है an observer looking at a ship, यानी कि समझ लो एक लाइट हाउस होगा। लाइट हाउस क्या होता है, समझ लो एक जहां पे एक, एक बिल्डिंग होता है और उसके, उसके टॉप से ना एक रोशनी आती है, लाइट हाउस जिसको बोलते हैं, खासकर ना बीच वगैरह होते हैं ना, उसके आसपास एक बड़ी बिल्डिंग होती है जिसमें से लाइट निकलती है, ठीक है ना। तो एक लाइट हाउस है, उसके ऊपर कोई इंसान खड़ा होगा और वो जो है वो शिप की तरफ देख रहा है, समझ लो वो कहीं शिप की तरफ देख रहा होगा, लेकिन वो एंगल जो बना रहा है with respect to the horizontal, यहां से हॉरिजॉन्टल के विथ रिस्पेक्ट टू वो एंगल बना रहा है, समझ लो ये होगा उसका स्ट्रेट, और स्ट्रेट के रेफरेंस में वो एक एंगल बना रहा है। कितना एंगल बना रहा है, सिक्सटी डिग्री का जो है वो एंगल बना रहा है, सिक्सटी डिग्री का एंगल बना रहा है। और किसकी तरफ देख रहा है, समझ लो शिप की तरफ देख रहा है। तो समझ लो यहां पे क्या है, एक शिप है, ये लाइट हाउस है, ठीक है, यहाँ लाइट हाउस है, ये शिप है, और इसको अगर मैं कनेक्ट कर दूं तो ये क्या बन जाएगा, एक स्ट्रेट बन जाएगा। तो लाइन थोड़ा सा टेढ़ा हो गया मेरा, अब ध्यान से इसको सीधा बना दो, ठीक है, अब बन गया सीधा, ठीक है। यानी कि ये आपका स्ट्रेट लाइन था, ये आपका जो था वो स्ट्रेट लाइन था, इसके रेफरेंस में, सॉरी माफ कीजिएगा मुझे, ठीक है, माफ कीजिएगा मैंने थोड़ा सा गड़बड़ कर दिया, इसके रेफरेंस में ये सिक्सटी डिग्री है, यानी कि हॉरिजॉन्टल के रेफरेंस में ये सिक्सटी डिग्री बना रहा है, ठीक है। तो अब एक चीज क्या बोला उसने क्वेश्चन में, देखो क्वेश्चन वापस से ध्यान से मैं बोलता हूं कि एक लाइट हाउस है, इसके टॉप से कोई इंसान देख रहा है तो वो हॉरिजॉन्टल से सिक्सटी डिग्री बना रहा है, शिप की तरफ देख रहा है, ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया। तो हमें पूछा है if the height of the light house is ninety metre, ये जो लाइट हाउस है इसका जो हाइट है वो कितना है, नब्बे मीटर का हाइट है। ये जो लाइट हाउस होगा वो कितना है यहाँ पे, नाइंटी मीटर का है। और एक चीज यहाँ पे बोल दिया उन्होंने कि नाइंटी मीटर का है, और इसको अगर मैं नाम दे दूं, लेट सपोज मैंने नाम दे दिया ए बी सी, और एक और चीज यहां पे समझ में आने वाली बात है कि ये अगर सिक्सटी डिग्री है तो ये भी सिक्सटी डिग्री होगा। क्यों सिक्सटी डिग्री होगा? बिकॉज ऑफ अल्टरनेट एंगल हमने पढ़ा है बचपन में, बचपन मतलब आपने एट्थ या नाइन्थ में पढ़ा होगा कि अगर ये सिक्सटी डिग्री है तो ये भी सिक्सटी डिग्री होगा, बिकॉज अल्टरनेट एंगल ऐसा बनता है ना। तो अगर ये सिक्सटी डिग्री है तो ये भी सिक्सटी डिग्री बनता है, तो ये अगर सिक्सटी डिग्री है तो ये भी सिक्सटी डिग्री बनना चाहिए, करेक्ट है। क्वेश्चन आपको पूछा क्या है, what find the how far the ship is from the light house, यानी कि ये शिप है, सी वाला पॉइंट शिप है, और ये लाइट हाउस यहां से शुरुआत हो रहा है, यानी कि ये और ये इसके बीच का डिस्टेंस आपको निकालना है, यानी इन शॉर्ट क्या निकालना है, बीसी का जो वैल्यू है वो निकालना है, यानी BC is equal to question mark. ये क्वेश्चन फ्रेम हो गया हमारा, मतलब अब हमको पता चल गया कि क्या कैसे हम लोग को निकालना है, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे आपके लिए। देखो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। क्या करना है, सबसे पहले जो चीज हमें पता है ना उसके बारे में सोचो, जो चीज नहीं पता उसके बारे में सोचोगे तो ऑब्वियसली कुछ नहीं कर पाओगे। तो जो चीज हमेशा कोई भी चीज सॉल्व करने के लिए एक गुरु मंत्र होता है कि जो चीज प्रेजेंट है उसके बारे में सोचो, अपने आप आंसर निकल जाएगा। क्या दिया है हमें, ये हाइट दिया हुआ है, ये 60 डिग्री दिया है, ये 60 डिग्री दिया है। तो एक चीज मैं बता सकता हूँ कि अगर ये 60 डिग्री है तो अगर मैं फॉर्मूला चूज करूं मेरा tan 60 डिग्री, तो tan का फॉर्मूला क्या होता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, OA बताया था ना मैंने, OA यानी अपोजिट अपॉन एडजेसेंट। तो इसके लिए अपोजिट क्या है, ये वाला यानी AB, और एडजेसेंट क्या है, ये वाला BC, तो AB बाय BC हो गया। अब देखो tan 60 का वैल्यू आप सभी को पता है रूट थ्री होता है, डाल दिया, चलो tan 60 का वैल्यू होता है रूट थ्री डाल दिया। अब AB का वैल्यू मुझे पता है ना 90 मीटर दिया हुआ है, और BC का वैल्यू हमें बोला है निकाल के दिखाओ, तो BC यहां पे डाल दिया। तो क्या हो जाएगा, therefore BC will be equal to, अगर मुझे BC का वैल्यू निकालना है तो रूट थ्री इधर आ जाएगा, BC इधर चला जाएगा, यानी कि BC is equal to 90 upon root three हो जाएगा। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे बेस्ट तरीका इसको सॉल्व करने का, BC is equal to, इसको रैशनलाइज करो, यानी 90 अपॉन रूट थ्री जो है multiply by root three by root three कर दो, इसको बोलते हैं रैशनलाइजेशन, ये आपने पढ़ा है नाइन्थ स्टैंडर्ड में, करेक्ट है, याद होगा आप लोग को, ठीक है। तो रैशनलाइज कर लो तो क्या हो जाएगा, therefore BC will be equal to 90 multiply by root three मतलब 90 रूट थ्री हो गया, ठीक है, और नीचे root three multiply by root three मतलब थ्री हो गया। अब थ्री वन जा थ्री, थ्री थर्टी जा नाइनटी, यानी कितना बचा answer, BC is equal to thirty root three. BC कितना बचा, थर्टी रूट थ्री बचा। अब इसको ऐसे ही छोड़ दो तो आपका आंसर आ जाएगा, या फिर आपको एक और मेथड बता दूं, ठीक है, आप रूट थ्री का वैल्यू अलग से, रूट आपको आंसर निकालना आता होगा, आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा, तो बेसिकली रूट थ्री का आंसर निकाल दो जो कि होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, याद रखना रूट थ्री का वैल्यू मैं आपको बता रहा हूँ, याद रखने के लिए इंपॉर्टेंट है। तो थर्टी है मल्टीप्लाई बाय रूट थ्री का वैल्यू होता है वन पॉइंट सेवन थ्री, इसको मल्टीप्लाई करो आपका आंसर आएगा जो कि आ रहा है, मैंने निकाल के रखा हुआ है ऑलरेडी 51.90, ठीक है, तो 51.90 metre, this is the answer. यानी कि जो लाइट हाउस है और ये शिप है इसके बीच का जो डिस्टेंस है, यानी बीसी का जो डिस्टेंस है कितना आ रहा है, 51.90 मीटर आ रहा है। क्लियर है? तो ये चीज ध्यान से देख लो दोस्तों किस प्रकार हमने सॉल्व किया है। इसको आप नोट डाउन करना अगर चाहते हो तो फटाफट से आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हो, कोई परेशानी आपको नहीं होगी। बहुत सिंपल एग्जाम्पल है एंड इतना सिंपल एग्जाम्पल मोस्टली एग्जाम में पूछते हैं, क्योंकि मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि आपको हार्ड एग्जाम्पल ही पूछा जाएगा एग्जाम में, लेकिन यही एग्जाम्पल का ज्यादातर चांसेस होता है पूछने का, ऐसे ही एग्जाम्पल पूछने का चांसेस होता है। तो उम्मीद करता हूं आपने इसको नोट डाउन कर लिया होगा। चलो अभी फटाफट से इसको क्या कर लेते हैं, रफ कर लेते हैं, फिर चलते हैं हमारे तीसरे एग्जाम्पल की तरफ। देख सकते हो आप, बस आपको जो भी क्वेश्चंस दिए होते हैं वर्ड में, ठीक है ना, स्टेटमेंट में दिए जो होते हैं उसको बस एनालाइज करके आपको फॉर्मूला बनाने आना चाहिए और कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं क्या बोला है, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूं दोस्तों आपको ये चीज भी समझ में आ रहा है कि जो जो हमने आपको करा है बहुत सिंपल एग्जाम्पल है। ओके, ये हो गया हमारा बोर्ड क्लीन। अब चलते हैं थर्ड एग्जांपल देख लेते हैं थर्ड एग्जांपल किस प्रकार आपको पूछा हुआ है। तीसरा एग्जांपल समझने की कोशिश करते हैं। दो बिल्डिंग है, क्वेश्चन में बोला है two buildings are facing each other on a road of width 12 metre, यानी कि समझ लो दो बिल्डिंग है, तो मैं पहले दो बिल्डिंग बना लेता हूं। समझ लो ये एक बिल्डिंग है और ठीक है ये एक बिल्डिंग है और समझ लो ये एक बिल्डिंग है, ये दो बिल्डिंग है और दोनों के दोनों बिल्डिंग जो है रोड पे है और ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है, यानी कि इतना जो डिस्टेंस होगा वो कितना दिया है उन्होंने, 12 मीटर देके रखा है, यानी कि ये बिल्डिंग और ये बिल्डिंग के बीच में कितना डिस्टेंस है, 12 मीटर का डिस्टेंस है, ठीक है। अब एक और चीज उन्होंने बोला है कि जो दूसरा बिल्डिंग है उसके अगर हम लोग देखेंगे, जो दूसरा बिल्डिंग है तो यहां पे क्या बोल दिया है कि from the top of the first building which is 10 metre high the angle of elevation of the top of the second found is to be 60 degree. यानी कि अगर मैं पहले वाले बिल्डिंग के टॉप पे आता हूं, समझ लो ये मेरा बिल्डिंग का टॉप है, तो अगर ये बिल्डिंग का जो फर्स्ट बिल्डिंग जो है उन्होंने बोल के रखा है कि 10 मीटर का है, ये पहला वाला बिल्डिंग जो होगा वो कितना बोल के रखा है उन्होंने, 10 मीटर का है, समझ लो। देखो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो कंफ्यूज हो जाएगी। उन्होंने क्या बोला, दो बिल्डिंग आपस में एक दूसरे के सामने है 12 मीटर की दूरी पे, पहला बिल्डिंग जो है 10 मीटर के हाइट पे, और मैं पहले बिल्डिंग के अगर टॉप पे जाता हूं और दूसरे बिल्डिंग को देखता हूं तो वो हमें हॉरिजॉन्टल से 60 डिग्री दिखाई देगा, यानी कि ये एंगल कितना हो जाएगा 60 डिग्री। इसको कंप्लीट कर लो बॉक्स और इसको कंप्लीट कर लो, इसको मिटा दो, समझ में आ रहा है, इस प्रकार होगा। यानी कि हमारा ये बिल्डिंग 10 मीटर का है तो ये बिल्डिंग जो है दूसरा वाला ये यहां से यहां तक का होगा, ठीक है। तो ये ए बी एक मेरा बिल्डिंग है, दूसरा मेरा सी डी एक बिल्डिंग होगा, और इसको मैं एक पॉइंट दे देता हूं, लेट सपोज ओ, ठीक है। तो मेरा ए बी एक बिल्डिंग है, ए बी क्या है, बिल्डिंग वन, ए बी मेरा क्या होगा, बिल्डिंग नंबर वन, और दूसरा सी डी जो होगा वो मेरा क्या होगा, बिल्डिंग नंबर टू। देखो क्या बता रहा हूं मैं, building number one building number two समझ में आ गया। अब दूसरा चीज कि ए बी दस मीटर बोला है तो ये जो ओ डी होगा, ये जो ए बी अगर दस मीटर उन्होंने बोल के रखा है तो मेरा जो ए, सॉरी माफ कीजिएगा मुझे, ए बी दस मीटर है तो ओ डी भी कितना होगा, दस मीटर होगा, सामने सामने दिख रहा है आपको, ठीक है ना। ये ए बी दस मीटर है तो ओ डी भी कितना होगा, दस मीटर होगा, ठीक है। डायग्राम देखो समझ में आ जाएगा, ठीक है। और एक चीज, ये ट्वेल्व मीटर बी डी है तो ये ए से ओ का भी जो डिस्टेंस है, बी डी अगर ट्वेल्व मीटर है तो ए से लेके ओ तक का डिस्टेंस वो भी कितना हो जाएगा, ट्वेल्व मीटर हो जाएगा। तो इतना सब चीज मुझे पता है। और तीसरा चीज कि ए का जो एंगल है वो सिक्सटी डिग्री है। तो पहले मैं जाता हूं एंगल के ऊपर, तो एक चीज है देखो ध्यान से कि ये जो एंगल ए है, ये जो एंगल ए नजर आ रहा है, उसमें मैं ऐसा क्या यूज करूं, साइन यूज करूं, कॉस यूज करूं, टैन यूज करूं, ये आपके मन में चल रहा होगा क्योंकि हर बार हमने टैन यूज किया, पर उसके पीछे रीजन ये था दोस्तों, मैं आपको बताना भूल गया, यहां पे ही देख लो वो चीज रीजन क्या है कि आप सबसे पहली बात देखो आपके पास है क्या, आपके पास अवेलेबल क्या है। अब अगर एक चीज देखोगे तो आपके पास ये जो वैल्यू दिख रहा है, ये, ये इतना, ये जो इतना चीज दिख रहा है, यानी कि ये ए से ओ का जो वैल्यू जो है वो 12 मीटर आपको पता है, करेक्ट है, तो वो आपको पता है दोस्तों, ठीक है। अब मैं कंसीडर करता हूं, समझ लो ये ट्रायंगल को जिसका नाम है इन ट्रायंगल, कुछ भी आप ले सकते हो जो आपको लेना है दोस्तों आप ले लो, सी ए ओ ले लेता हूं मैं, इन ट्रायंगल सी ए ओ। यहां पे आप देखोगे तो अगर मैं tan 60 लेता हूं तो देखो ध्यान से, tan 60 जब मैं लेता हूं तो tan का मतलब क्या होता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट।
इसका अपोजिट क्या है ये सीओ अपॉन एडजेसेंट का मतलब क्या है एओ। तो कोई तो एक पता होना चाहिए आपको, जो कि क्या पता है एओ, यानी आप टेन यूज कर सकते हो, करेक्ट है, और ये आपको मिल जाएगा। तो सीओ अननोन है, एओ आपको मिल जाएगा, इसलिए हमने टेन यूज किया। तो ये आपको थोड़ा सा क्लिक होना चाहिए, समझ में आ जाना चाहिए। तो टेन सिक्सटी का वैल्यू अगेन क्या होता है, रूट थ्री होता है। सीओ, सीओ का वैल्यू मुझे पता नहीं है, एओ का वैल्यू मुझे पता है ट्वेल्व, तो आपको सीओ का वैल्यू यहां से मिल जाएगा। Therefore CO will be equal to twelve root three, और रूट थ्री का वैल्यू हमें पता है, अभी अभी निकाला था इसके पहले वाले एग्जांपल में, क्या निकाला था, CO is equal to twelve multiply by root three का वैल्यू होता है वन पॉइंट सेवन थ्री। ये दोनों को मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आंसर आएगा दोस्तों जो कि है ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स। तो सीओ का वैल्यू आ गया ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स। देखो मैं एक डायरेक्ट लिख रहा हूं, आप लोग को थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। ट्वेल्व को वन पॉइंट सेवन थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स आएगा। तो ये किसका वैल्यू आया दोस्तों, ये इतना वैल्यू आया खाली, ये सीओ का वैल्यू आया, ठीक है। अब मुझे एक चीज तो पता ही है पहले से, ओडी, ओडी मुझे पता ही है, देखो टेन मीटर, क्योंकि ये टेन मीटर तो ये भी टेन मीटर होगा। हमें एक्चुअल में क्या निकालना था, हमें निकालना था दोस्तों पूरा बिल्डिंग नंबर टू का लंबाई कितना है। हमें क्वेश्चन यही पूछा है ना कि find out the height of the second building, तो सेकंड बिल्डिंग का हाइट क्या होगा, सीडी। तो सीडी आपको निकालना था, CD is equal to question mark था, यानी सीडी जो होगा इज इक्वल टू, आप देखो क्वेश्चन डायग्राम में देखो सीडी जो होगा वो सीओ और ओडी को प्लस करके आ जाएगा, यानी सीओ को ओडी से प्लस करूंगा तो सीडी मिल जाएगा। सीओ मुझे पता है, अभी अभी पता, पता चला ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स है, ठीक है ना, ट्वेंटी पॉइंट सेवन सिक्स, और ओडी मुझे पहले से ही पता है टेन मीटर है, ये दोनों को प्लस कर दो, आपका आंसर आ गया। Therefore CD is equal to thirty point seven six metre, ये आपका फाइनल आंसर है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये भी एग्जांपल आपको समझ में आ गया होगा। देख लो ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है, और इसको आप नोट डाउन भी कर लेना नोटबुक में अपने हिसाब से दोस्तों, फटाफट से। ओके, समझ में आ रहा है दोस्तों क्या बोल रहा हूं मैं यहाँ पे? बहुत सिंपल एग्जाम्पल है, क्लियर है। उम्मीद करता हूं आपने इसको नोट डाउन कर लिया होगा। ज्यादा हम टाइम नहीं देते बिकॉज आपके हाथ में तो कंट्रोल है, आप उसको वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो, कोई परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है। चलो हो गया। अब एक और एग्जांपल मैं करना चाहता हूं, हम थर्ड एग्जांपल कर लिए, अब देखा जाए तो फोर फाइव सिक्स एग्जांपल बचे हुए हैं इस प्रैक्टिस सेट के अंदर, तो चौथा भी करा देता हूं, पांचवा और छठवां आपके लिए होमवर्क दे रहा हूं, क्योंकि देखो आप देख सकते हो कि इसका लेवल कितना ईजी है। लोग भले ही हार्ड बोलते हैं क्योंकि ये क्या है, स्टेटमेंट है, और स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना बहुत लोगों को नहीं आता क्योंकि इंग्लिश में लिखा होता है, लेकिन आप ट्रस्ट मी थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कंडीशन था। हमने समझा कि एक बिल्डिंग है, दूसरा बिल्डिंग है, इसके हिसाब से समझो, और वो चीज आपने अगर समझ लिया ना दोस्तों, वही सबसे इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में भी इसी प्रकार कंफ्यूज करने के लिए आपको पूछेगा, लेकिन वो स्टेटमेंट पढ़ो, दो बार पढ़ो, तीन बार पढ़ो, चार बार पढ़ो, आपने एक बार उसको बना लिया, क्वेश्चन को बना लिया ना, तो फिर सॉल्व करना कितना ईजी है ये आपको भी दिख रहा होगा यहां तक, ठीक है। और एक और एग्जाम्पल कराता हूं, चौथा एग्जाम्पल, इसको भी समझ लो दोस्तों, फिर आप बोलोगे दोस्तों कि ये प्रैक्टिस सेट बहुत ईजी है वाकई में, और पांचवा छठवां एग्जाम्पल जो मैं आपको होमवर्क दूंगा ये आप लोग डेफिनेटली सॉल्व कर पाओगे आपने खुद से, ठीक है। ध्यान से देखना दोस्तों, बहुत ही मजेदार है, आप बस देखते जाओ, हर एक चीज आपको क्लियर होते जाएगा दोस्तों। यहाँ पे अभी मैं आपको कराने वाला हूं चौथा एग्जाम्पल। फोर्थ एग्जाम्पल क्या है, किस प्रकार है, यहाँ पे हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं, ठीक है। तो two poles of height 18 metre and 7 metre are erected on a ground, यानी दो खंबे हैं, दो पोल्स बोल दिया मतलब समझ लो दो खंबे हैं। तो एक खंबा इस प्रकार है समझ लो, अठारह मीटर का, और उसी के सामने एक और खंबा है सात मीटर का, तो छोटा होगा उससे। ये बड़ा वाला खंबा कितने मीटर का है, एटीन मीटर का है। ये छोटा वाला खंबा कितने मीटर का है, सात मीटर का है। दोनों ग्राउंड पे है, ठीक है ना, इक्वल लेंथ पे होंगे, सॉरी इक्वल लेवल पे होंगे, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा है, इसको इक्वल लेवल करना है तो कर सकते हो आप लोग, ठीक है। सीधा दिख रहा है, थोड़ा बहुत मेरा हाथ से बना रहा तो टेढ़ा दिखेगा, लेकिन वो सीधा पकड़ना, ठीक है ना। आप जब बनाओगे तो स्केल से बनाना, सीधा दिखेगा आपको। ये आपको समझ में आ गया। अब एक और चीज बोला है क्वेश्चन में, आप आगे बढ़ोगे तो दो पोल्स अठारह मीटर का हाइट और सात मीटर का हाइट यहाँ पे उन्होंने बोल के रखा है, ठीक है। The length of the wire fastened on a top, उनके छत के ऊपर, टॉप मतलब क्या होता है, ऊपर की तरफ एक वायर बांधा हुआ है, यानी कि इधर से लेके ये टॉप है इसका, ये इसका टॉप है, और ये दोनों के छत से एक दूसरे को बांधा हुआ एक वायर से, समझ लो ये वायर मैंने बांध दिया, और वो वायर का जो लंबाई है वो कितना है, बाईस मीटर है, डाल दिया बाईस मीटर, ठीक है, बोल दिया। अब हमें क्वेश्चन पूछा है find the angle make the wire with the horizontal, यानी हॉरिजॉन्टल से ये जो वायर दिख रहा है आपको, समझ लो ये हॉरिजॉन्टल अगर मैं बना दूं यहां से ऐसा हॉरिजॉन्टल बन गया, तो ये जो वायर बना इसका एंगल कितना है, यानी कि थीटा का जो वैल्यू है वो आपको निकालना है, यानी कि वो कितना एंगल पे दूसरे बिल्डिंग के साथ कितना एंगल का वायर जो है वो बना रहा है, आपको कैलकुलेट करना है। तो नाम देना है तो नाम दे दो, सबसे पहले हम लोग नाम दे देते हैं, इसका नाम है ए बी, ठीक है, ए बी नाम दे दिया इसका। लेट सपोज इसका नाम है सी दे देता हूं, डी दे देता हूं, और इसका नाम है ओ दे देता हूं। आपकी मर्जी, जो आप नाम देना चाहते हो आप दे सकते हो, कोई परेशानी नहीं होगी, ठीक है। हमारे पास वैल्यू क्या क्या है, सबसे पहले टोटल मुझे पता था, ये बिल्डिंग है, पहला बिल्डिंग क्या नाम है, ओ से लेके बी, पहला बिल्डिंग का नाम क्या है, ओ बी। ये क्या है, बिल्डिंग वन है, बिल्डिंग नहीं है सॉरी पोल है, पोल, यहां पे वो पोल है, तो पोल वन मेरा क्या है, ओ बी है, और दूसरा पोल सी डी है, तो सी डी दूसरा पोल है, ये लिख दो, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये दो चीज लिखा। और क्या पता है आपको कि मेरा ओ से लेके बी तक का जो डिस्टेंस है ना, ओ बी, वो डिस्टेंस आपको पता है जो कि है अठारह मीटर। दूसरा चीज पता है कि सी डी का जो मेजरमेंट है वो भी सात मीटर दिया हुआ है, ठीक है। अब एक और चीज आप देखोगे कि यार जब सी डी सात मीटर है, ये जो सी डी सात मीटर है तो उसी के बराबर ए बी होगा, तो ए बी कितना होगा, ये भी सात मीटर हो जाएगा। भले ये टोटल अठारह मीटर है, भले ये पूरा लंबाई अठारह मीटर है, लेकिन ये सात मीटर होगा तो ये भी सात मीटर होना चाहिए ना। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे कि ए बी जो होगा वो कितना होगा, सात मीटर होगा। तो अगर ये सात मीटर होगा, ये टोटल अठारह मीटर है, तो ये कितना हो जाएगा, एटीन माइनस सेवन, यानी कि ये होगा इलेवन मीटर। सिंपल सी बात है, यानी कि ओ ए का जो डिस्टेंस है वो कितना होगा, इलेवन मीटर होगा। समझ में आ रहा है दोस्तों? ये जो अठारह मीटर जो लिखा है, ये जो अठारह मीटर, ध्यान से देखना दोस्तों, ये अठारह मीटर ये पूरा है ना, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना है, अठारह मीटर। तो ये अगर आपने सात बता दिया, क्योंकि ये सात है तो ये भी सात होगा, तो अगर ये सेवन मीटर है तो ये कितना हो जाएगा, टोटल अठारह है, ये सात है, मतलब ये ग्यारह मीटर होगा आपका। समझ में आ रहा है? तो आपने इसको देख के बता दिया, समझ में आ रहा है? ध्यान से देखो दोस्तों, आपको हर चीज समझ में आ जाएगा, कोई भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है, ओके। अब क्या कर सकते हो, अब थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना है। अब क्या करना पड़ेगा आपको, करना क्या है, निकालना क्या है, निकालना क्या है, आपको क्या बोला गया है कि थीटा निकालो। तो सबसे पहले उसी के ऊपर मैं फोकस करता हूं।
फोकस इसलिए करूंगा कि थीटा है। अब मैं क्या यूज करूं, साइन यूज करूं, कॉस यूज करूं, टेन यूज करूं। देखो आपके पास अवेलेबल क्या है, आपके पास ये सामने वाला साइड 11 मीटर दिया हुआ है, आपके पास ये ओसी दिया है। ओसी क्या है, ये 90 होगा तो 90 के अपोजिट यानी हाइपोटेनस दिया है, यानी आपके पास अपोजिट है और हाइपोटेनस है, तो अपोजिट और हाइपोटेनस किसमें होता है, ओ एच, यानी ओ पहला वाला, यानी साइन थीटा। तो साइन थीटा का जो वैल्यू होता है वो होता है अपोजिट अपॉन हाइपोटेनस। तो अपोजिट क्या है यहाँ पे, ओ ए, और हाइपोटेनस क्या है मेरे पास, ओ सी। तो साइन थीटा वैसे का वैसे ही रहेगा, is equal to O A का वैल्यू मुझे पता है, देखो ओ ए कहाँ गया, देखो ओ ए का वैल्यू है 11 मीटर, ओ सी का वैल्यू कितना है, ओ सी दिख रहा है, निकाला नहीं क्या ओसी, हाँ ओसी देखो लिखा हुआ है ना 22 मीटर, ओसी तो 22 मीटर पहले से दिया हुआ है, यानी sine theta is equal to क्या दिया है, sine theta is equal to 11 upon 22। अब 11 वन ज़ा 11 होता है, 11 टू ज़ा 22 होता है, यानी कि हमारा आंसर कितना आया, sine theta is equal to one by two, sine theta is equal to one by two आया। अब आपको नोटिस ये करना है कि ऐसा कौन सा थीटा होगा जिसका वैल्यू वन बाई टू होता है, यानी साइन में ऐसा कौन सा थीटा है, यानी कौन सा एंगल है जिसका वैल्यू वन बाई टू होता है। याद करो sine thirty is equal to one by two, सभी को पता है, हमने पढ़ा हुआ है पूरा टेबल। तो sine thirty degree is equal to one by two होता है, यानी कि इन शॉर्ट थीटा के जगह पे क्या आया, 30 डिग्री आया, तो आपका आंसर मिल गया sine thirty is equal to, sorry theta is equal to thirty degree, यानी कि जो एंगल आपको पूछा था, द एंगल, जो भी इंग्लिश में आपको स्टेटमेंट पूछा रहेगा, यानी कि क्या पूछा आपको कि the angle made by the wire with the horizontal, तो हॉरिजॉन्टल का कितना है, एंगल इज 30 डिग्री, लिख दो, खत्म कर दो, and that's all for today also, यही होता है। और इसी के साथ हमारा ये जो एग्जाम्पल नंबर 4 है ये होता है समाप्त। मैं पूरी उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये एग्जांपल भी समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल एग्जांपल था और इसी प्रकार के एग्जांपल्स आपको आगे भी पूछे हुए, एग्जांपल नंबर 5 और 6 आप देखोगे इसी प्रकार के क्वेश्चन, बस आपको थोड़ा सा एनालाइज करना है और समझना है कि पूछा क्या है, फिर आपको उसके हिसाब से सॉल्व करना है, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों आज का लेक्चर मैं समाप्त करता हूं और मैं डिक्लेयर करता हूं इसी के साथ हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 6.2 होता है समाप्त। एंड फाइनली दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर नंबर 6 है ट्रिगोनोमेट्री जो चल रहा था काफी दिनों से, चौथा लेक्चर है आज दोस्तों, ये होता है टोटली समाप्त, यानी कि चैप्टर नंबर 6 खत्म हो गया, ट्रिग्नोमेट्री खत्म, बस एक चैप्टर बचा हुआ है मेंसुरेशन, उसको भी हम लोग जल्द से जल्द स्टार्ट करेंगे जब भी आएगा हमारा अगला लेक्चर, और उसको भी जल्द से जल्द खत्म कर देंगे ताकि आपका सिलेबस मैथ्स का 100% कंप्लीट हो जाए, क्योंकि पार्ट 1 जो अलजेब्रा है वो ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर लिया है टोटल 100%। ज्योमेट्री भी एक ही चैप्टर बचा है, 2 से 3 लेक्चर और दोस्तों फटाफट खत्म हो जाएगा। बस आप लोग को स्टडी करना है, जितना हो सके उतना अच्छे मार्क्स को स्कोर करना है, ठीक है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना है, अपनी राय और सजेशन जरूर से दे दिया। और दोस्तों अगर आपने ये, आ, मतलब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब देना, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर जरूर से करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज वीडियो का जो बेल आइकन होता है यानी सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर लेना, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.